आज डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर अपने सभी गनित, रसायन, विग्यान, भौतक विग्यान और जी विग्यान के डाउट्स का करो सपाया बस प्रशन की फोडो खीचो, एक ही प्रशन को क्रॉप करो और तुरंट वीडियो सिलीशन पाओ अभी डाउनलोड करें ठीक है, ठीक है, तो मान लेते हैं, माना की आयन में उपस्थित इलेक्ट्रोनों की संख्या एक्स है, ठीक है, माना की आयन में उपस्थित इलेक्ट्रोनों की संख्या, ठीक है, इलेक्ट्रोन की संख्या बराबर कितनी है, एक्स, ठीक है, तो अब यह जो है, इसमें इलेक् कित्ते होंगे तो neutron बराबर हमारे कितने हैं जैसे कि प्रश्ण में कहा रहा था 30.4 प्रसद अधिक neutron है इलेक्ट्रों से अर्थात X तो electron थे और इसमें 30.4 प्रसद अधिक है अर्थात X का 30.4 प्रसद तो अर्थात X गुने 30.4 बटे 100 थीक है ना तो जब हम इसको हल करते हैं तो इसका मान हमारा आ जाता है 1.340 X थीक है तो यहाँ पर neutron के हमारी कित्तिया आगी 1.340 X थीक है तो यह हमारे किसमें आयन में उपस्थित हैं थीक है यहाँ लिख लेते हैं आयन में ठीक है ना आयन में उपस्थित neutron थीक है तो यह हम प्रस्ट में दिया था कि जो ए आयन है इस पर धनावेश की तीन एकाई है ठीक है अर्था आत इसने धनावेश की तीन एकाई से क्या थात पर रोता है कि इसने तीन electronوں का त्याक किया है ठीक है न तो चूँकि आएन पर ठीक है न तीन एकाई धनावेश है ठीक है तो जब इसमें तीन एकाई धनावेश होगा तो मूल तत्तो जो होगा उसमें electronوں की संग्या कित्ति हो जाएगी एक निगे लेक लेते हैं मुलतत्यों में लेक्ट्रोन वह क compliance में बराबर हमारे कित्ति हो जाएंगे यूद्य को हमने खमड़ानी थी यह ताथ अप जो ये इस पर ठीक है तो इस प्रकार से इसमें जो है X प्लस 3 इलेक्ट्रान हो गए अब मूल तत्तों में जो इलेक्ट्रानों की संख्या होती है वही उसमें उपस्तित प्रोट्रानों की संख्या के बरावर होते हैं ठीक है तो इसलिए मूल तत्तों में ठीक है ना प्रोट्रोनों की संख्या ठीक है ना प्रोट्रोनों की संख्या यह हमारी कित्ती आ जाएगी बरावर आ जाएगी X प्लस 3 के ही आ जाएगी ठीक है चुक्कि जो प्रोट्रोनों की संख्या होती है किसके बरावर होती है हमारे तत्त में उपस्थित इलेक्ट्रोनों की संख्या के बरावर होती है ठीक तो अब यह हो गया तो अब जैसा कि हम जानते हैं जो हम परमाडू भार होता है ठीक है अर्थात परमाडू द्रविमान यह हमारा क्या होता है बरावर होता है प्रोट्रोन ठीक ना तो अब जो किसी भी जो कोई भी तत्व है यदि उसका आएन भी होता है तो उसमें जो न्यूट्रोनों की संख्या होती हुए सदैव स्थिर रहती है ठीक ना स्थिर रहती है अतहा मूल तत्व में भी जो हमारे निूट्रान होंगे वे कितने होंगे वे उतने ही होंगे जितने कि हमारे इसमें थे आयन में वे कितने थे 1.340x ठीक ना तो अतहा मूल तत्व में निूट्रान बराबर कितने आ जाएंगे 1.340x ठीक है तो यह थे हमारे तो इस प्रकार से जो है अब हम यहाँ पर इस सम्मंद का अपना प्रियोग करेंगे कि परमादु दर्बमान बराबर प्रोटानों की संख्या ठीक है तो प्लस तीन है ठीक है प्लस अब नीटरोन संख्या कित्ति एक दसंबलाव 3, 4, 0x ठीक है ना तो इस प्रकार से है तो अब इसको जो है जरा हम इसको हल करते हैं तो यहाँ पर हमारा किता आजागा 2,3, 4, 0x बराबर 53 ठीक है ना तो अथा यहाँ से एक्स कमान हमारा कितना आएगा 53 बटे 2, 3, 4, 0 तो जब हम इसको हल करते हैं तो यहां से हमारा X कमान जो है वह निकल आता है 23 ठीक है तो इस प्रकार से यह हमारा X कमान जो है वह किता आ गया 23 ठीक ना तो अब जो है हम इसमें जो है अपने तत्त्त की पहचान करते हैं ठीक ना तो जब इसमें X कमान जो है वह 23 है तो प्रोट प्रोट्रोन बराबर हमारे कित्ते थे मूलतत्तों में एक्स प्लस तीन ठीक ना प्रोट्रोन के जो संख्या होती हुए प्रमाडुकर्मांग को प्रदर्शित करती है तो यहांपर प्रमाडुकर्मांग के तथा हो जाएका 26 ठीक है तो इस प्रकार से जो 26 प्रमाडुकर्मांग होगा वही हमारे तत्व को प्रदर्शित करते हमें F26 के दोरा प्रदस्यत करते हैं तब तो इसका परमाड़ उभार तो हमें दिया इता वह कित्था दिया हुआ था हमें यहां पर 56 ठीक है तो इस प्रकार से जो है ये हमारे यहां पर इसका परमाड़ उभार लिख देंगे और ये आयन कितना था? 3 का इस पर धनावेश था, तो इस प्रकार से प्लस 3 इस पर धनावेश आ जाएगा, ठीक है? तो ये जो हमारा है ये आयन का सूत्र है, ठीक है, आयन का प्रतीक बराबर हमारे कितना आ जाता? प्लस तीन इसका इस पर उपस्तित तीन का इकाई धनावेश थीक तो इस प्रकार से हमाय प्रशन का उत्तर पूर्ण होता है आशा करता हूं आप सभी कुत्तर समझ में होगा धन्यवाद आशी डाउन्यट करें डाउट्न डाप या वच्छाप करें अपने सारे डाउट्स आच चार्सो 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 पर